क्या आप जानते हैं कि राम ने अपने प्रिय छोटे भाई लक्ष्मण को मृत्युदंड दिया था? नहीं? तो चलिए जानते हैं। यह कहानी तब की है जब यमराज, मृत्यु के देवता, राम से एकांत में बात करना चाहते थे। राम ने लक्ष्मण को आदेश दिया कि कोई भी उस समय कमरे में प्रवेश न करे। उन्होंने कहा कि जो भी इस आदेश का उल्लंघन करेगा उसे मृत्युदंड दिया जाएगा। लक्ष्मण ने राम के आदेश का पालन करते हुए द्वार पर पहरा दिया, लेकिन तभी एक ऋषि वहां आए और लक्ष्मण के पास कोई विकल्प नहीं था सिवाय उन्हें अंदर जाने देने के। जब राम ने यह देखा तो उन्होंने अपने वचन का पालन करते हुए लक्ष्मण को मृत्युदंड दिया। पर क्या यह निर्णय केवल वचन का पालन करने का मामला था या इसके पीछे कोई गहरी साजिश छुपी थी? क्या यह यमराज के साथ किसी गुप्त समझौते का हिस्सा था? क्या राम ने लक्ष्मण को सच में सजा दी थी या यह किसी उच्च उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक योजना थी? ये सवाल आज भी रहस्य बने हुए हैं। इस कहानी के विभिन्न पहलुओं को जानने के लिए जुड़े रहिए और हमें बताइए कि आप क्या सोचते हैं। क्या वास्तव में राम के इस निर्णय के पीछे कोई और वजह हो सकती है?